हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम bsc 2nd year के inorganic chemistry का जो पहला लेसन है Concept of Electrode Potential, इस चैप्टर से हम MCQs question के बारे में डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन के साथ साथ आपको सोल्यूशन भी प्रोवाइड कराया जाएगा, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है copper and silver do not liberate hydrogen gas from dilute sulphuric acid because. यहाँ पर आपको बताना है जो कॉपर और सिल्वर होते हैं, ठीक है, वो हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं कर पाते हैं डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड से। ये क्यों होता है? तो पहला ऑप्शन है कि both have greater electrode potential than standard hydrogen electrode potential. दूसरा है both have equal electrode potential than standard hydrogen electrode potential. और तीसरा है वो है लेस करके, ठीक है, बाकी सब सेम है, यहाँ पर मैंने डॉट करके दिखाया है। और फिर चौथा है वो है आपका नन ऑफ this, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ठीक है। यहाँ पर दोनों का कॉपर और सिल्वर का दोनों का यहाँ पर, ठीक है, Electrode Potential ग्रेटर होता है स्टैंडर्ड हाइड्रोजन Electrode Potential से, इसलिए ये हाइड्रोजन गैस लिबरेट नहीं कर पाते हैं डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड से। तो ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आपने फिजिक्स और मैथ या अगर आप बायो से हैं तो अगर आप बायो के पेपर दिए होंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपको आइडिया लग गया होगा कि क्वेश्चन कहाँ से बन के और कैसे बन रहे हैं। इससे आप खुद भी क्वेश्चन बना सकते हैं और आपको ये भी आइडिया लग गया होगा कि कैसे बुक को पढ़ना है ताकि अच्छे से अच्छे क्वेश्चन जो आते हैं वो आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको आइडिया लग जाएगा। यहाँ पर मैं क्वेश्चन आपको प्रोवाइड इसलिए करा रहा हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, क्योंकि कुछ ऐसे चैप्टर हैं वहाँ पे आइडिया नहीं लग पाता है कि इस चैप्टर से कैसे क्वेश्चन बनते हैं और बनेंगे। जैसे ये चैप्टर हुआ Concept of Electrode Potential, इसमें जो क्वेश्चन के आंसर हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आइडिया नहीं लग पाता है, इसलिए मैं यहाँ पर ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि क्वेश्चन कैसे बनेंगे, ठीक है। तो इससे आप खुद भी क्वेश्चन बना के पढ़िए और बुक की समरी और जो थोड़े बहुत कंसेप्ट हैं वो ज़रूर से पढ़िए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which factors influencing the magnitude of electrode potential. यहाँ पर आपको बताना है कि वो कौन से फैक्टर हैं, ठीक है, जो कि Electrode Potential के मैग्नीट्यूड को अफेक्ट यानी प्रभाव डालते हैं। पहला है वो है नेचर ऑफ मेटल, कि वो प्योर है या इम्प्योर है। दूसरा है वो है concentration of metal ion in the solution. और सी है वो है आपका ऑन द टेम्परेचर। और चौथा है वो है ऑल ऑफ this. तो आपने पढ़ा होगा, ठीक है, Electrode Potential के मैग्नीट्यूड को, ठीक है, ये तीनों अफेक्ट यानी इन्फ्लुएंस करते हैं, यानी इस सिचुएशन में ऑप्शन डी आपका करेक्ट होगा। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है, ठीक है, when oxidation takes place on an electrode with respect to, यहाँ पर यह सच्ची का मतलब हुआ स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, ठीक है, the electrode potential of the electrode is known as, तो यहाँ पर ई ऑक्सी करके दिया यानी ऑक्सीडेशन Electrode Potential, फिर ई रिडक्शन दिया यानी रिडक्शन यहाँ पर Electrode Potential होगा, और ई नॉट का मतलब स्टैंडर्ड, ठीक है, Electrode Potential होता है। तो इस सिचुएशन में ई ऑक्सी होगा यानी ऑक्सीडेशन Electrode Potential, ठीक है, वहीं यहाँ पर, ठीक है, वहीं आप यहाँ पर, ठीक है, रिडक्शन होगा। यहाँ अगर पेपर में आ गया कि यहाँ पर व्हेन रिडक्शन टेक्स प्लेस, ठीक है, तो उस सिचुएशन में ई रिडक्शन होगा, ठीक है। यहाँ पर ऑक्सीडेशन की जगह लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी कह सकता है, ठीक है, आप ये मत भूलिएगा कि ऑक्सीडेशन का मतलब ये भी होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो ऐसे में ऑप्शन आपको मैंने बता दिया है कि कैसे आपको करेक्ट करना है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है the relationship between E M F and delta G is given by, यहाँ पर चार ऑप्शन है। पहला है delta G is equal to N F E cell, फिर दूसरा है वो है delta G is equal to minus N F E cell, और फिर चौथा है वो है delta G is equal to plus minus N F E cell, और चौथा है नन ऑफ this. तो आपने पढ़ा होगा E M F and delta G के बीच में ये वाला रिलेशन ऑप्शन बी वाला करेक्ट होता है। तो ऐसे एग्जाम में कंफ्यूज करने वाले क्वेश्चन पूछेंगे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है ये है कि the one faraday of electricity is equal to, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको बताना है कि जो इलेक्ट्रिसिटी का वन फराडे होता है वो कितने के इक्वल होता है। पहला है वो है सिक्सटीन थाउजेंड कूलाम, बी है वो है ninety five thousand and six hundred coulomb, C है वो है seventeen thousand three hundred and fifty coulomb, और डी है नन ऑफ this. तो इस सिचुएशन में ऑप्शन आपका बी करेक्ट होगा। One faraday of electricity is equal to ninety five thousand six hundred coulomb होता है। तो ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ऐसे करके मैं सारे चैप्टर का, ठीक है, इंपॉर्टेंट MCQ Question मैं आपको बता दूंगा कि आपको आइडिया लग जाए कि कैसे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।